Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में इक्यासी से बढ़कर 160 हो जाएंगी विधायकों की संख्या। झारखंड में विधानसभा की सीटें बढ़ाने की राजनीतिक दलों की मांग एक बार फिर से जोर पकड़ने लगी है। बता दें, प्रदेश के सभी राजनीतिक दल विधानसभा की सीट बढ़ाने की मांग वाले मुद्दे पर एकजुट हैं। सबका कहना है कि सीटें हर हाल में बढ़नी ही चाहिए। इसके पीछे की वजह है राज्य में बढ़ती जनसंख्या। बता दें, 2000 में अस्तित्व आए झारखंड में पिछले 21 सालों में आबादी और वोटरों की संख्या में इजाफा हुआ। ऐसे में यहाँ अब विधानसभा की सीटों को बढ़ाने की मांग उठने लगी है। इस मांग के पीछे एक और तर्क झारखंड के साथ ही बने दो अन्य राज्यों छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड में भी विधानसभा की सीटें बढ़ाई जानी है। बता दें, झारखंड में विधानसभा की सीटें फिलहाल इक्यासी है, लेकिन इसे बढ़ाकर 160 करने के मुद्दे पर सभी साथ हैं। झारखंड विधानसभा की सीटें बढ़ाने की मांग नई नहीं है। इसके लिए 15 साल पहले यानी 15 जून 2005 में विधानसभा की कमेटी बनी थी। झारखंड में कोरोना के पैंतीस सौ तिरपन मरीज मिले, एक्टिव केस 1100 के करीब। झारखंड में कोरोना के तिरपन सौ पैंतीस मरीज मिले हैं। बता दें, जिसमें रांची से तेरह सौ सोलह, पूर्वी सिंहभूम से छह सौ अंठावन, बोकारो से दो सौ दो, हजारीबाग से एक सौ इक्कीस, धनबाद से दो सौ तेईस, रामगढ़ एक सौ सैंतालीस, कोडरमा एक सौ बारह, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ साठ, पलामू उनचास, देवघर एक सौ पैंतालीस, गुमला अट्ठाईस, गिरिडीह छियालीस, खूंटी साठ, लातेहार तीस, सिमडेगा अट्ठाईस, सरायकेला खरसावां तेईस, गढ़वा बीस, लोहरदगा चालीस, चतरा बावन, गोड्डा चौबीस, जामताड़ा उन्नीस, दुमका से पैंतालीस और पाकुड़ से पाँच मरीज मिले हैं। झारखंड के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची सैंतालीस सौ पैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम सोलह सौ उनहत्तर, बोकारो छः सौ अठहत्तर, हजारीबाग चार सौ ग्यारह, धनबाद आठ सौ चालीस, रामगढ़ तीन सौ चौवन, कोडरमा छः सौ पच्चीस, पश्चिमी सिंहभूम चार सौ नब्बे, पलामू तिरानवे, देवघर चार सौ इक्कीस, गुमला एक सौ, गिरिडीह एक सौ एक, खूंटी दो सौ दो, लातेहार छियासठ, सिमडेगा बासठ, सरायकेला खरसावां तिरपन, गढ़वा इकतालीस, लोहरदगा पैंसठ, चतरा एक सौ उनचालीस, गोड्डा इकसठ, जामताड़ा उनचास, साहिबगंज चार, दुमका अठहत्तर, पाकुड़ में तेरह मरीज एक्टिव हैं। झारखंड में शिक्षक अपने गृह जिला में हो सकते हैं स्थानांतरण। बता दें, राज्य के शिक्षकों को फिर से अंतर जिला स्थानांतरण का अवसर मिलेगा। उनका गृह जिला में भी स्थानांतरण हो सकता है। शिक्षक स्थानांतरण नियमावली 2019 में संशोधन के प्रस्ताव को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता मंत्री जगरनाथ महतो ने अपनी स्वीकृति दे दी। नियमावली अब कार्मिक व विधि विभाग को भेजी जाएगी। शिक्षा मंत्री ने शिक्षक स्थानांतरण नियमावली में संशोधन का निर्देश दिया था। इसके बाद शिक्षा विभाग द्वारा नियमावली में संशोधन के लिए कमेटी गठित की गई थी। कमेटी ने नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव तैयार कर विभागीय सचिव को सौंपा था।
रिम्स में डॉक्टर समेत एक सौ उनासी लोग पॉजिटिव, हालात खराब। रिम्स में बुधवार को चौदह सौ तिरानवे सैंपल की जांच की गई, जिसमें 245 की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसमें रिम्स से एक सौ उनासी संक्रमित मिले हैं। बता दें, इसमें सीनियर और जूनियर डॉक्टर के अलावा नर्स और रिम्स के कर्मचारी शामिल हैं। वहीं रांची जिला से भेजे गए 418 सैंपल में उनसठ और खूंटी से भेजे गए 233 सैंपल में सात की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बता दें, रिम्स नर्सिंग कॉलेज की इक्यावन छात्राएं संक्रमित हो गई है। वहीं हाई कोर्ट के 20 और कर्मी कोरोना संक्रमित हुए हैं। वहीं हटिया व रांची स्टेशन और एयरपोर्ट पर बुधवार को जांच में चौरासी पॉजिटिव मिले हैं। सीबीआई ने खादी आयोग के पूर्व अधिकारी पर किया चार्जशीट दाखिल। सीबीआई के विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा की अदालत में खादी ग्रामोद्योग आयोग के पूर्व पदाधिकारी सुनील कुमार के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर दी गई है। 60 पेज की चार्जशीट में पीसी एक्ट की धारा के तहत उन्हें आरोपी बनाया गया है। इसमें उन पर आय से 45 लाख से अधिक की संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। सीबीआई ने सुनील कुमार के खिलाफ 2019 में आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने की प्राथमिकी दर्ज की थी। ओवरलोडिंग व खतरनाक ढंग से वाहन चलाने वालों के खिलाफ चलेगा अभियान। ओवरलोडिंग, ओवरसाइज और डेंजर ड्राइविंग वालों के खिलाफ परिवहन विभाग के अधिकारी अभियान चलाकर कार्रवाई करेंगे। बुधवार को परिवहन विभाग के सचिव के के सोन ने इस संबंध में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी आरटीओ और डीटीओ को निर्देश दिए। बता दें, अफसरों का कहना है कि वे ऐसे वाहन चालकों पर प्राथमिकी के तहत कार्रवाई करें। साथ ही बिना फिटनेस और प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों और जिन वाहनों पर टैक्स बकाया है उनके खिलाफ भी कार्रवाई का निर्देश दिया गया। तीन दिन पूर्व छह लदे मालवाहक ऑटो की चपेट में आने से लोहरदगा निवासी छात्रा की मौत हो गई थी। वह अपने दोस्त के साथ बाइक से नया सराय के धुरवा जा रही थी। झारखंड कार्मिक विभाग का निर्देश, कार्यालय में 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ ही हो काम। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार ने कार्यालय के संचालन को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिया है। बता दें, मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के हस्ताक्षर से कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग ने संबंधित पदाधिकारियों को निर्देश भेजा है। इसमें सभी कार्यालयों में पचास प्रतिशत क्षमता के साथ ही काम करने को कहा गया है। इस बाबत झारखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार ने तीन जनवरी को आदेश निर्गत किया था। वहीं केंद्रीय कार्मिक मंत्रालय ने भी कार्यालय के संचालन के संबंध में निर्देश दिया है। पंद्रह जनवरी तक के लिए ये सुविधा होगी। झारखंड को जमीन खरीद बिक्री से मिला सबसे ज्यादा राजस्व। सरकार को जमीन की खरीद बिक्री से ज्यादा राजस्व मिला है। बता दें, राज्य में कोविड 19 की पहली लहर के मुकाबले दूसरी लहर में जमीन की खरीद बिक्री ज्यादा हुई। इससे सरकार को जमीन की खरीद बिक्री से ज्यादा राजस्व मिला। कोविड 19 की पहली लहर के दौरान अप्रैल 2020 में पूरे राज्य में जमीन की एक भी रजिस्ट्री नहीं हुई। वहीं दूसरी लहर में लॉकडाउन के बावजूद मई 2021 में पूरे राज्य में जमीन की तेईस रजिस्ट्री हुई। बता दें, कोविड 19 की पहली लहर की वजह से मार्च 2020 में केंद्र सरकार ने लॉकडाउन लगाया था। इस अवधि में कल्याणकारी योजनाओं से जुड़ी सरकारी विभागों के अलावा शेष विभागों को बंद कर दिया गया था। इससे वित्तीय वर्ष 2020-21 की शुरुआत ही पहली लहर की वजह से लॉकडाउन में हुई।
कोडरमा में अवैध शराब के साथ युवक गिरफ्तार। कोडरमा आरपीएफ ने अवैध अंग्रेजी शराब की खेप के साथ बुधवार को एक युवक को गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार आरोपी की पहचान राहुल कुमार तेईस वर्षीय पिता सुभाष प्रसाद सिंह निवासी गोनी थाना मुफसिल जिला नवादा बिहार के रूप में हुई है। इंस्पेक्टर जवाहरलाल ने बताया कि दोपहर करीब साढ़े ग्यारह बजे उप निरीक्षक अंकुर कुमार, आरक्षी अशोक कुमार गुप्ता व महिला आरक्षी प्रीति कुमारी के साथ कोडरमा स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या चार पाँच पर गश्त कर रहे थे। इस दौरान जांच करने पर एक युवक को नारंगी रंग के पिट्ठू बैग के साथ संदिग्ध अवस्था में देखा गया। पूछने पर उसने अपना नाम राहुल कुमार बिहार का रहने वाला बताया। उसके कब्जे वाले पिट्ठू बैग को खोलकर देखा गया तो उसमें सात बोतल इंपेरियल ब्लू अंग्रेजी शराब की बोतल बरामद हुई। गिरिडीह में अपराधियों के हौसले बुलंद, कई वाहन चालकों को लूटा। झारखंड के गिरिडीह जिले में इन दिनों अपराधियों का मनोबल बढ़ता जा रहा है। बता दें, कानून व्यवस्था को चुनौती देते हुए लूट की वारदात को अंजाम दे रहे हैं और पुलिस देखते ही रह जा रही है। बता दें, एक बार फिर अपराधियों ने बीच सड़क पर पेड़ काटकर रास्ता अवरुद्ध कर दिया और करीब आधा दर्जन वाहन चालकों से लूटपाट की। बताया जा रहा है कि अपराधियों की संख्या करीब छः थी, उनके पास हथियार भी थे। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की छानबीन की। फिलहाल दो लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। पूर्व माओवादी की हत्या के केस में तेरह नामजद और सौ लोगों पर प्राथमिकी दर्ज। पूर्व माओवादी की हत्या कर शव को जलाने के मामले में कोलेबिरा थाना में मामला दर्ज किया गया है और तेरह लोगों को नामजद आरोपी बनाया गया है। इसके अलावा अन्य लगभग सौ अज्ञात लोगों पर भी प्राथमिकी दर्ज की गई है। बता दें, घटना के दूसरे दिन बुधवार को पुलिस प्रशासन बेसरा जारा गांव पहुंचा। डीसी सुशांत गौरव और एसपी डॉक्टर शम्स तबरेज ने जिले के वरीय अधिकारियों के साथ घटनास्थल का मुआयना किया। इसके बाद प्रभावित परिवार के लोगों के साथ उनके घर के आंगन में बैठक की। प्रभावित परिवार के लोगों को ढांढस बढ़ाया। इस दौरान बेसरा जारा गांव में भारी संख्या में पुलिस तैनात रही। नामकुम से नकली सीमेंट फैक्ट्री का पर्दाफाश। नामकुम पुलिस ने नामकुम के विभिन्न क्षेत्र में चल रहे नकली सीमेंट के कारोबार का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने नामकुम में ऐसी फैक्ट्री का पर्दाफाश किया जहां नकली सीमेंट तैयार कर इसे ब्रांडेड सीमेंट कंपनियों की बोरियों में भरकर बाजार में खपाया जा रहा था। पुलिस ने फैक्ट्री से सैकड़ों बोरी नकली सीमेंट बरामद किया है। इसी के साथ ही चार लोगों को गिरफ्तारी भी किया गया है। फर्जी राशन उठाव कर रहे डीलर पर साढ़े चौदह लाख का जुर्माना। एक बार फिर राशन कार्ड में फर्जी तरीके से राशन उठाव का मामला उजागर हुआ है। बता दें, रांची जिला अंतर्गत सरहुल नगर बरियातू स्थित डीलर कामेश्वर बढ़ाइक ने बड़े ही चालाकी से राशन कार्ड में फर्जी तरीके से सदस्यों का नाम जोड़कर पिछले पाँच सालों से राशन का उठाव कर रहा था।
इस मामले का खुलासा हुआ तो राशन कार्डधारियों ने खुद एक एक कर कार्यालय में उपस्थित होकर लिखित बयान दिया कि उनके राशन कार्ड का वास्तविक सदस्यों के आधार पर ही खाद्यान्न की आपूर्ति की गई, शेष खाद्यान्न विक्रेता द्वारा नहीं दिया गया है। बता दें, फिलहाल डीलर को निर्देश दिया गया है कि सात दिनों के अंदर चौदह लाख तिरसठ हजार तीन सौ छः रुपये जुर्माना की राशि ऑनलाइन राजकोष में चालान के माध्यम से जमा करे, अन्यथा उनके विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। झारखंड के कई क्षेत्रों में उग्रवादियों की चल रही सरकार, बाबूलाल मरांडी। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर के गोइलकेरा में दो दिनों पहले पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर हुए नक्सली हमले की घटना को लेकर भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने पूरी व्यवस्था पर सवाल खड़ा किया है। बता दें, गुरुवार को रांची में भाजपा प्रदेश मुख्यालय में मीडिया से बातचीत में बाबूलाल मरांडी ने आरोप लगाया कि राज्य के कुछ क्षेत्रों में उग्रवादियों की समानांतर सरकार चल रही है, उग्रवादियों का राज चल रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी या उग्रवादियों से डरे हुए हैं या घिरे हुए हैं। यह भी कहा कि मुख्यमंत्री यदि डरे हुए हैं तो उग्रवादियों पर काबू पाएं, सीएम को यह बताना चाहिए। बता दें, बाबूलाल ने कहा कि हमें घटना की जानकारी मिली तो हमने वहां जाने का प्रोग्राम बनाया। जब हम वहां गए तो हमें रोक दिया गया। डीएसपी आकर खड़े हो गए कि सुरक्षा कारणों से आपको नहीं जाने दे सकते। धन्यवाद। झारखंड में विधानसभा की सीटों को बढ़ाना चाहिए या नहीं बढ़ाना चाहिए, आपकी क्या राय है? आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.